Good morning friends, welcome to another session of Share Academy, जहां हम करते हैं शेयरों की खोज फंडामेंटल और टेक्निकल बेसिस पर और स्ट्रॉन्ग शेयर्स ढूंढकर उन्हें खरीद कर रखते हैं अपने पोर्टफोलियो में लंबे समय तक के लिए मार्केट के मूवमेंट के अकॉर्डिंग। अगर ये चैनल आ रहा है आपको पसंद तो चैनल को कीजिए Subscribe, वीडियोस को Like, share और कमेंट्स अगर ये वीडियोस किसी भी तरह से आपकी मदद कर रहे हो। साथ ही बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हर बार जब भी नया वीडियो आता है आपको उसकी जानकारी मिल सके। वो निवेशक जो मार्केट के बारे में पढ़ना और सीखना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स के लिंक दिए गए हैं, इन लिंक्स पर जाकर आप इनका लाभ उठा सकते हैं। अगर आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पर आ रहे इस नंबर पर मैसेज करके हमारे मॉडरेटर्स आपको ग्रुप में ऐड कर लेंगे। शर्त सिर्फ एक है फ्रेंड्स कि आप ऑप्शन ट्रेडर या फिर इंट्राडे ट्रेडर नहीं होने चाहिए। सो फ्रेंड्स, एंजॉय कीजिए इस सेशन को। Happy investing. Good afternoon friends, welcome to another session of Share Academy. Date है आज अट्ठाईस जुलाई, शाम के बज रहे हैं साढ़े चार और हम कर रहे हैं वीकेंड स्टडीज। बहुत ही शानदार स्टडीज चल रही हैं फ्रेंड्स, बहुत मजा आ रहा है इन स्टडीज को करने में। एक बेहद खास सेशन लेकर आए हैं हम आपके लिए। हमारे बहुत सारे जो सब्सक्राइबर्स हैं और फ्रेंड्स हैं वो ज़्यादातर ऑप्शन मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा अवेलेबल रहते हैं और बहुत ज़्यादा एक्सपोजर करके रखते हैं, और वो कहते हैं कि ऑप्शन मार्केट के अंदर बहुत कम लागत से बहुत अच्छा प्रॉफिट बनता है और Share Academy आखिर इन ऑप्शंस और एफ एन ओ सेगमेंट के अंदर क्यों नहीं आना चाहती है। तो हमने कहा कि चलिए फिर ऐसा करते हैं, इस पर एक अच्छी सी स्टडी करते हैं, कंप्लीट करते हैं और इस स्टडी को लेकर आते हैं आप सभी के लिए और देखते हैं एक आई ओपनिंग सेशन के तौर पर कि आखिर Future and option segment को Share Academy अवॉइड क्यों करता है। सो फ्रेंड्स, आज का जो सब्जेक्ट है हमारा वो ये है कि Future and Options एक ऐसा सच जो आपको आमतौर पर कभी नहीं बताया जाता। और यकीन मानिए हमारी कि अगर हमारे इस पूरे तीन सौ वीडियोस के बीच में से कोई एक वीडियो निकालना हो जो कि वाकई सबसे क्वालिटी का वीडियो होना चाहिए, तो उसका इनाम मिलना चाहिए इस पर्टिकुलर वीडियो को। इस पूरी जर्नी में जो कि तकरीबन हाफ एन आवर की होगी, बैठे रहिएगा, शांति से देखते रहिएगा। एक ऐसा सेशन होने वाला है जो आपकी आपकी आंखें खोल देगा एफ एन ओ सेगमेंट के बारे में, एक ऐसा सच जो आज तक आपको कभी भी नहीं बताया गया है। ओके फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिए। करना आपको सिर्फ इतना है कि आप यूट्यूब पर जाइए और सर्च कीजिए कमेंट बॉक्स में बेस्ट ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज, और अचानक से आपको यहां पर मिलियंस वीडियोस मिलेंगे जो आपको ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज के बारे में बता रहे होंगे। मिसाल के लिए हेडिंग्स होंगी ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजी, कम रिस्क ज्यादा मुनाफा, इस स्ट्रेटजी को कोई फेल नहीं कर सकता है, वीकली एक्सपायरी मुनाफा, butterfly trading strategies, broken win strategies, option strategies by Manish ji, option theta, और मिलेंगी आपको call put zero loss strategies भी मिल रही हैं। ऑप्शन ट्रेडिंग की ए बी सी डी, खैर ये बेसिक सिखा रहे हैं। Option buying seven big mistakes, good. Guaranteed profit strategy, option writing की basics of futures, call and put explained, okay. Only trading strategies you must know, double money every three months, ये सब कुछ भी मिलेगा आपको यहां पर। हंड्रेड परसेंट मुनाफा मिल रहा है आपको इंट्राडे के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज में, sure shot option trading strategies. खैर सो इस तरह के वीडियोस आपको बहुत सारे देखने को मिलते हैं और अगर आप एक रिटेल निवेशक हैं तो आपको लगता है कि हाँ मार्केट के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज जैसी कोई चीज़ ज़रूर होगी, एफ एन ओ सेगमेंट जैसा कुछ ज़रूर होगा जहां पर बहुत कम पैसा लगाकर बहुत जल्दी प्रॉफिट मिल जाता है। तो इस तरह के वीडियोस आप देखते हैं और आपको लगता है कि आपने एक जन्नत पा ली है या फिर आपने एक अलादीन का चिराग पा लिया है कि जिसे घिसते ही वहां से आपके लिए बहुत सारे पैसे निकलने शुरू हो जाएंगे। और ये कर कर रिटेल निवेशक जाते हैं एफ एन ओ सेगमेंट के अंदर और फिर उसके बाद होता क्या है उनका। सो ये जानने के लिए फ्रेंड्स कम्युनिटी टैब के अंदर हमने एक अपने ही जो सब्सक्राइबर्स थे ढाई हज़ार सब्सक्राइबर्स, इनके बीच में एक पोल रखवाया और उनसे कहा कि मैक्सिमम लोग इस पोल के अंदर शामिल हों। टोटल एक सौ पचास वोट्स मिले। क्वेश्चन था कि have you made more profits और losses in intraday trading and option trading. जरा ध्यान से देखिए, लोगों ने आंसर दिया पैंतालीस परसेंट लोगों ने लॉस किया, उनचास प्रतिशत लोगों ने ट्रेडिंग ही नहीं की, सिर्फ सिक्स परसेंट का प्रॉफिट मिला। और अब उसके बाद ध्यान से देखिए कि लोगों के कमेंट्स क्या क्या है। बहुत सारे लोगों ने ट्रेडिंग ही नहीं की। एक ने कहा कि फ्रेंड्स इंट्राडे में बर्बादी के सिवा और कुछ नहीं मिलेगा। और अब उसके बाद देखिए जिन लोगों ने लॉस किया उन्होंने कितना लॉस किया। अभिजीत जी का लॉस है एक लाख रुपए का, फराज लोधी जी का लॉस है डेढ़ लाख रुपए का, भद्रेश जी का एक लाख सत्तर हजार का। Lesson learn, never time the market. Then five lakh का लॉस है महेश जी का चार महीने में। सो, ये हैं लॉसेस फ्रेंड्स। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे याद रखिएगा कि सिर्फ सिक्स परसेंट लोगों ने प्रॉफिट किया है और लॉस किया है फोर्टी फाइव परसेंट लोगों ने और फोर्टी नाइन परसेंट लोगों ने प्रॉफिट नहीं किया। तो हमने कहा कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, जहां पर जिस एक पर्टिकुलर मार्केट के लिए, मार्केट के एक पार्ट के लिए श्योर शॉट गारंटीड प्रॉफिट वाली फॉर्मूला अवेलेबल है, वहां पर जरूर लोगों से समझने में कुछ गलती हो रही है। जहां पर बैंक NIFTY के अंदर डेली लोग चार हज़ार से पांच हज़ार का मुनाफा बना सकते हैं और इस तरह के वीडियोस की भरमार है यूट्यूब पर श्योर शॉट स्ट्रेटजीज की। सो इसका मतलब है कि लोगों से समझने में शायद गलती हो रही हो। सो फिर इस चीज़ को समझने के लिए हमने कुछ किया, थोड़ी सी स्टडीज़ को अपनी और डिग डीप किया और डिग डीप करते हुए हम सबसे पहले पहुंचे दो हज़ार आठ के फाइनेंशियल क्राइसिस लीमैन ब्रदर के बारे में। अगर आप लोगों को नहीं पता है इसके बारे में तो जानिए कि लीमैन ब्रदर्स एक फाइनेंशियल फर्म थी यू एस की, बहुत ही बड़ी, जो कि दो हज़ार आठ में बैंकरप्ट हो गई। और जब इसकी आप स्टडी करेंगे दो हज़ार आठ के पूरे फाइनेंशियल क्राइसिस की और उसमें स्पेशली लीमैन ब्रदर्स की फाइनेंशियल क्राइसिस की, तो जरा ध्यान से देखिए कि आखिर लीमैन ब्रदर्स के गिरने का कारण क्या रहा। Exposure to the mortgage mortgage market. और इसको हम बिल्कुल एकदम सरल भाषा में आपको समझाएंगे, ओके, बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, इसे एकदम सरल भाषा में समझाएंगे कि इस पूरे प्रकरण की वजह क्या रही।
सो ध्यान से देखिएगा कि ये स्टडी क्या कह रही है। Lehman Brothers borrowed significant amount of fund in investing in the years leading to its bankruptcy in two thousand eight, a process known as leveraging और गियरिंग। यानी लीमैन ने जरूरत से ज्यादा बरोड कर ली थी मनी, बहुत ज्यादा उधार ले लिया था। इस प्रोसेस को कहते हैं लेवरेजिंग। लेवरेजिंग में आप जरूरत से ज्यादा उधार ले लेते हैं मार्केट से, जितना आपके पास बस का नहीं है उससे ज्यादा। A significant portion of this investment was in housing related assets, making it vulnerable to a downtrend in that market. यानी कि जो जिन्हों इन्होंने लोन लिया हुआ था वो बेसिकली हाउसिंग रिलेटेड एसेट्स थे। One measure of the risk taking was its leverage ratio, यानी कि इनका लेवरेज रेशियो जो है वो बहुत ज्यादा हो रखा था। कितना ज्यादा हो रखा था? चौबीस पॉइंट वन था दो हज़ार तीन में, जो दो हज़ार सात में बढ़कर इकतीस पॉइंट वन हो गया था। इसका मतलब इसका मतलब जेब में एक रुपया था और इन्होंने बोरो किया था मनी इकतीस रुपए। While generating tremendous profit during the boom, यानी कि जब बूम हो रहा था उस समय लीमैन ब्रदर्स ने खूब प्रॉफिट जनरेट किया, लेकिन this vulnerable position meant that just three to four percent decline in the value of its asset would entirely eliminate its book value of equity. यानी कि अगर मार्केट में तीन से चार परसेंट का भी डाउन ट्रेंड आता तो इसका मतलब था कि लीमैन ब्रदर पूरी तरह से बैंकरप्ट हो जाता। Investment bank such as the Lehmans were not subject to the same regulations, और चूंकि इनके ऊपर बहुत ज्यादा रेगुलेशंस लागू नहीं होते थे इसलिए इन्होंने जम के लेवरेजिंग की। एक रुपया जेब में था और इकतीस रुपए का लोन उठाया, और लोन उठाने के बाद यह हुआ कि मार्केट के अंदर तीन परसेंट का करेक्शन भी लेहमैन ब्रदर्स की जो मूल संपत्ति थी वो पूरी की पूरी वाइप वाइप आउट हो गई। फ्रेंड्स, आपको याद होगा लाइव सेशन के दौरान एक दिन हमने एक एनालिसिस की थी कि फ्यूचर ऑप्शन फ्यूचर सेगमेंट के अंदर अगर आप दस रुपए का माल देकर सौ रुपए का माल उठाते हैं और अगर सौ रुपए के माल में हर बिस्किट के पैकेट में सिर्फ एक रुपए बढ़ता है तो दस रुपए का माल आपका बीस रुपए का हो जाता है, यानी डबल हो जाता है। ये ल्योर देखकर हर कोई Future & Options के अंदर भागने की कोशिश करता है, बट किसी को ये नहीं पता कि दस रुपए का वो सामान अगर सिर्फ दस प्रतिशत कम होता है, यानी एक रुपया कम होता है, तो ओवरऑल वैल्यू पर दस रुपए का फर्क पड़ता है, यानी आपकी पूरी की पूरी जो वैल्यू है, पूरा मूलधन आपका सब खत्म हो जाता है। ये एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन है जिस पर कोई ध्यान नहीं देता। खैर, लेवरेजिंग की बात हुई है तो यहां जरा ध्यान से देखिए कि Share Academy ने लेवरेजिंग के बारे में क्या कहा है। प्लेलिस्ट सेक्शन के अंदर जाइए, लर्न टू अर्न सीरीज के अंदर जाइए और लर्न टू अर्न series में एक वीडियो ढूंढने की कोशिश कीजिए जो हमने लेटेस्ट वीडियो डाला था, और इस वीडियो का टाइटल है लेवरेजिंग निवेशकों का दुश्मन क्यों है।
तो इन दो share सी ई ओ हैं रामदेव अग्रवाल,
ये इत्तेफाक नहीं है फ्रेंड्स कि हम वही बात कह रहे हैं जो बात आपको इंटरनेट पर बड़े बड़े रिटेल निवेशक, बड़े मार्केट गुरु, बड़ी इंस्टीट्यूशंस जो कि investment के अंदर हैं वो कहती हुई मिल रही हैं। वो कह रही हैं कि लेवरेजिंग गलत है, और वही चीज़ हम भी आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि निवेशकों का सबसे बड़ा दुश्मन लेवरेजिंग है। खैर, यहां से थोड़ा सा
तो इन दो शेयर्स को नहीं खरीदना है आपको। और क्यों?
और आगे चलते हैं और थोड़ा सा और डिग डीप करने की कोशिश करते हैं कि आखिर जो ये एफ एन ओ सेगमेंट है जिसके बारे में लीमैन ब्रदर्स की बैंक्रप्सी जिसका शिकार हो गई, आखिर इसके बारे में जो मार्केट गुरु हैं ये क्या कहते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि वॉरेन बफे ने, जो कि सबसे बड़े निवेशक हैं, सबसे बड़े investment गुरु हैं, ये क्या कहते हैं इनके बारे में। और वॉरेन बफे का कहना है कि derivatives are financial weapons of mass destruction, यानी derivatives का मतलब है F N O segment. Future and options में जितना ज्यादा नुकसान Future and Options ने किया है रिटेल निवेशकों का, इतना नुकसान आज तक किसी ने भी नहीं किया, ये कह रहे हैं वॉरेन बफे। और उसके बावजूद जब भी आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर बेस्ट ऑप्शन स्ट्रेटजीज तो आपको मिलेगी, इस स्ट्रेटजी को कोई फेल नहीं कर सकता है, श्योर शॉट स्ट्रेटजीज मिलेंगी कमाने की हर दिन ढाई से तीन हजार रुपए। खैर चलिए देखते हैं कि इसके बारे में वॉरेन बफे असल में कह क्या रहे हैं, और बहुत ध्यान से सुनिएगा। वीडियो हालांकि इंग्लिश में है, हम आपके लिए इसका बिल्कुल सरल भाषा में हिंदी ट्रांसलेशन देंगे। एक बहुत ही मशहूर इंटरव्यू है
What's his history with derivatives?
जिसमें वॉरेन बफे पर एक बुक लिखी हुई थी एक लेडी ने, और ये इंटरव्यूअर हैं। सो ये इंटरव्यूअर पूछ रहे हैं कि वॉरेन बफे की हिस्ट्री क्या है derivatives के बारे में, कि मतलब derivatives के बारे में वॉरेन बफे का क्या कहना है। तो सुनिए जरा कि लेडी क्या कह रही है।
Well, he has a checkered history uh, with derivatives, I say. First of all, one of the best stories in the book is when uh, is from nineteen eighty-seven, right after the crash of eighty-seven. And it's a letter that he wrote uh, Congressman Dingell, in which he warned, right, uh, absolutely, in which he warned about what could happen uh, with, um, uh, with uh, index trading futures, index trading, futures trading of index, which uh, was just then being um, uh, about to be approved by Congress
John Dingell from Michigan, right?
So lady कह रही है कि वॉरेन बफे ने हमेशा से ही जो यू एस कांग्रेस है, यानी कि जैसे अपने यहां संसद होती है वैसे यू एस में उसको कांग्रेस कहते हैं, यू एस कांग्रेस में एक बिल पास होने जा रहा था, नाइनटीन एटी टू के आसपास की बात है ये, एटी टू से लेकर एटी सेवन के बीच की बात है। यू एस कांग्रेस के बीच में, यू एस कांग्रेस में एक बिल पास होने जा रहा था जो कि फ्यूचर्स की ट्रेडिंग को अलाउ करने जा रहा था देश के अंदर। और उस समय जो वहां के कांग्रेसमैन यानी जैसे अपने यहां एम पी होते हैं, उन्हें वॉरेन बफे ने एक लेटर लिखा था और वार्न किया था कि अगर इस चीज को आप बढ़ावा देंगे, अगर आप इसे लीगल कर देंगे और फ्यूचर ट्रेडिंग आपने अगर अलाउ की, यानी derivatives ट्रेडिंग अगर अलाउ की, तो इसके बहुत गंभीर परिणाम होंगे इकोनॉमी के ऊपर।
and was approved by it. And Warren warned about that, and if he had been listened to, I think we would be far better off today. Uh, and he has always, so that's an early thing about derivatives.
So you saw, go ahead.
I think I, I think I actually wrote the letter in eighty-two.
So Warren Buffett इसके अंदर एक्सप्लेनेशन uh, दे रहे हैं इस चीज़ को और थोड़ा सा डिटेल में एनालिसिस uh, समझाने की कोशिश कर रहे हैं।
Yeah.
That, but, but yeah, yeah.
Oh, you wrote the letter in eighty-two, but it, we, we printed it in eighty-seven after the crash.
We after the troubles came,
Yeah.
Right, because
came from it. So
और ये लेटर वॉरेन बफे कह रहे हैं कि मैंने बयासी में भेज दिया था कांग्रेसमैन को, बट कांग्रेसमैन ने इसे उठाने की, इसे पढ़ने की जहमत नहीं उठाई। और कब इस लेटर का जिक्र कब हुआ? जब नाइनटीन एटी सेवन में यू एस इकोनॉमी में मार्केट के अंदर एक बहुत जबरदस्त क्रैश हुआ।
It, it seemed to be.
He wrote the letter, but it wasn't printed, and it was printed in eighty-seven.
It wasn't printed, and then Fortune printed it and, and, uh, and
Yeah.
और ये लेटर फॉर्च्यून मैगजीन के द्वारा नाइनटीन एटी सेवन के में जब क्रैश हो गया उसके बाद प्रिंट किया गया। सो क्रैश कहां हुआ जरा ध्यान से देखिएगा। ये है वो पर्टिकुलर क्रैश, ब्लैक मंडे के नाम से जाना जाता है नाइनटीन एटी सेवन में। और क्रैश कितना जबरदस्त हुआ था जरा इस चीज को ध्यान से देखिए कि क्रैश की इंटेंसिटी क्या थी। Black Monday was an event that took place on the Monday, October nineteenth, nineteen eighty-seven, when stock market around the world crashed. The crash began in Hong Kong and spread west to the Europe, hitting the United States after the other markets had already sustained. सबसे आखिर में डाउ जोन्स के ऊपर इसका असर आया और कितना गिरा, डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज एक दिन में बाईस परसेंट गिर गया। ठीक, और इसकी वजह क्या थी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यह समझना। The possible causes for the decline including program trading, overvaluation, illiquidity and market psychology. इससे भी ज्यादा, a popular explanation for the nineteen eighty-seven crash was computerized selling dictated by portfolio insurance hedges. Now hedging क्या है? बेसिकली स्पेकुलेशंस हैं। हेजिंग में इस्तेमाल करते हैं आप ऑप्शन ट्रेडिंग का, एफ एन ओ सेगमेंट का इस्तेमाल किया जाता है असल में हेजिंग पर्पस के लिए। और ये वो पर्टिकुलर रीजन था जिस रीजन के लिए वॉरेन बफे ने हमेशा से अवॉइड करने के लिए कहा था एफ एन ओ सेगमेंट की ट्रेडिंग, बट नहीं माने। बावजूद इतनी इंफॉर्मेशन के अगर आप आज भी यूट्यूब पर सर्च करें बेस्ट ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज, तो आपको ये सारे के सारे समझदार लोग मिलेंगे ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में बताते हुए, जहां पर श्योर शॉट गारंटीड दे रहे हैं वो कि दिन में चार से पांच हजार तो आप कमा ही सकते हैं। खैर, अगर वॉरेन बफे ये बात कह रहे हैं, ओके फ्रेंड्स, तो अगर वॉरेन बफे ये बात कर रहे हैं तो जरा देखते हैं कि वॉरेन बफे के साथी और मार्केट गुरु चार्ली मंगर और वॉरेन बफे दोनों इस बारे में खुलकर क्या कहते हैं। ठीक, सो ये ओमाहा में हुई एक एनुअल जो मीटिंग है बर्कशायर हैथवे की, वो होती है, उसका एक क्लिप है, इंग्लिश में है।
My name is
अगेन इसे बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपके लिए हम ट्रांसलेट करेंगे, ध्यान से सुनते रहिएगा, बहुत मजा आने वाला है। ये दोनों मार्केट गुरु आपके लिए एक साथ एक जगह पर अवेलेबल हैं, इससे बेहतरीन डिस्कशन या इससे बढ़िया एक्सप्लेनेशन हो ही नहीं सकता है। एफ एन ओ सेगमेंट के बारे में देखिए ये क्या कह रहे हैं।
Mort Spence from Omaha, Nebraska. I have a two-part question on derivatives. Does Berkshire Hathaway currently, or have they in the past, engaged in strategies in involving derivatives? If so, do you as C E O fully understand these financial instruments?
Whoever suggested that crazy notion?
Finally, would Charlie care, you or Charlie care to comment on the use of these by other financial institutions?
The
So question पूछा गया है इनसे कि सर क्या बर्कशायर हाथवे कभी भी derivatives मार्केट के अंदर इन्वॉल्व रही है? क्या आपने एफ एंड ओ सेगमेंट के अंदर ट्रेडिंग की है? आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है इसने एफ एंड ओ सेगमेंट के अंदर ट्रेडिंग की है, या क्या आप एफ एंड ओ सेगमेंट को बेहतर समझते हैं?
uh, question about derivatives, uh, the reason I inject that remark in a Fortune article that all of you should read if you haven't, I, I suggested that the use of derivatives would be dramatically reduced if the C E O had to say in the report whether he understood them or not. And
देखिए क्या कहना है वॉरेन बफे का। इनका कहना है कि मैंने इससे पहले भी कई बार बताया है कि डेरिवेटिव मार्केट के अंदर जो ट्रेडिंग है उसे बहुत ही ज्यादा कम करना चाहिए, उसे मिनिमाइज करना चाहिए, गवर्नमेंट को इस पर एक्शन लेना चाहिए।
uh, the answer to your question, though, is we have, uh, we have two types, I guess it would be, of, uh, derivative transactions of mo- very modest size, but that doesn't mean we wouldn't, if the conditions were right, we either wouldn't have them on a much greater scale now or we wouldn't have done it in the past. We have two types of transactions, uh, and I do understand them. And, uh, uh, there are times when there are things that we would want to do, um, not often, uh, but there, there would be times when they could be best accomplished by a transaction involving a derivative security, and we wouldn't hesitate, uh, to do so. We would obviously care very much about the counterparty because, uh, that transaction is just a little piece of paper between two people, and, and it's going to cause one of the two to have to do something painful at the end of the period usually, which is to write a check to the other person. And, uh, therefore, you want to be sure that that person will be both willing and able to, uh, to write the check. And so we, we, we,
so Warren Buffett का कहना है कि derivatives एक ऐसा ऑप्शन है जिसका इस्तेमाल करने से हम कभी चूकेंगे नहीं, अगर ये हमें <clears throat> माफ कीजिएगा, अगर ये हमें मिलता है और अगर हमें इसका मौका मिलता है। और ध्यान रखिए, जब वॉरेन बफे ये कह रहे हैं तो हमसे मतलब है एक ऐसा इंस्टीट्यूशन जिसके पास में सबसे ज्यादा प्रोफेशनल लोग हैं, ऑर्गेनाइजेशनल कैपेबिलिटीज हैं।
we're probably more concerned about counterparty risk than most people might be. Last year and the year before, I think I said that derivatives often co- combine, uh, borrowed money with, uh, ignorance, and that that is a rather dangerous combination. And I think that we've seen some of that in the last
और ध्यान से सुनिए कि वॉरेन बफे क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि derivatives बेसिकली कॉम्बिनेशन है बोरोड मनी का और इग्नोरेंस का। बोरोड मनी का मतलब क्या है? लेवरेजिंग। जब आप कभी भी एफ एंड ओ सेगमेंट के अंदर ट्रेड कर रहे हैं तब आप जितना आपकी जेब में पैसा है उससे ज्यादा का हमेशा माल खरीदते हैं, आप हमेशा कम पे कर रहे हैं। और उसके साथ में इग्नोरेंस। इग्नोरेंस क्यों? क्योंकि हर न्यू कमर मार्केट के अंदर जो आ रहा है निवेशक, वो ये चाहता है कि बिना नॉलेज के मार्केट के अंदर पैसा कमा ले। एफ एंड ओ सेगमेंट के बारे में सबसे कम नॉलेज रखते हुए आदमी ये सोचता है कि उसे सबसे ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा, और ये सबसे डेंजरस है मार्केट में। ये हम नहीं कह रहे, ये वॉरेन बफे कह रहे हैं।
year. Uh, when you can engage in sort of non-physical transactions that involve hundreds of millions or billions or tens of billions of dollars, uh, as long as you can get some party on the other side to accept your signature, that really has, that has the potential, uh, for a lot of, uh, mistakes and mischief. And if you've looked at the Formulas involved in some, uh, particularly, I guess, interest rate, uh, type derivative instruments, uh, it is really hard to conceive of how any business purpose, uh, could be, uh, solved by, by the creation of those instruments.
जरा ध्यान से देखिए कि ये क्या कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि अगर आप उन फॉर्मूलाज को ध्यान से देखेंगे, एफ एन ओ सेगमेंट के अंदर जो फॉर्मूलाज बनाए जाते हैं जिनसे इनकी वैल्यूज डेराइव होती हैं, ये बहुत ही सही चीज है। ये कहते हैं कि वो बहुत ही ज्यादा टफ बनाए जाते हैं और इनका कहना है कि उसके अंदर आर्टिफिशियली रिस्क डाला जाता है। और वॉरेन बफे कह रहे हैं कि मेरी बिल्कुल समझ में नहीं आता कि आखिर किसी बिजनेस का कौन सा पर्पस हल होता है डेरिवेटिव के फॉर्म होने से, यानी derivatives बनाने से आखिर मार्केट का कौन सा पर्पस हल हो रहा है किसी बिजनेस का, ये बिल्कुल मेरी समझ से परे है। तो सोचिए कि एक निवेशक, दुनिया का सबसे बड़ा निवेशक, सबसे ज्यादा पैसे वाला निवेशक, जिसने निवेश से ही पैसा कमाया है, वो ये कह रहा है कि derivatives के अंदर आर्टिफिशियली रिस्क डाला जा रहा है। फार्मूलाज इतने कठिन जो कभी भी किसी की समझ में नहीं आते, इवन बड़े बड़े सी एस की समझ में नहीं आते। आमतौर पर आप अगर सुनेंगे, बिग डिस्कशन सुनिए अनिल सिंघवी जी के, तो वो कहते हैं कि ये इनके इनके जो वैल्यू है ये कैसे डेराइव होती है, इसका हम आपको कॉन्सेप्ट तो बता सकते हैं बट हम आपको फार्मूला नहीं समझा सकते। और वॉरेन बफे ने कहा था कि अगर कोई चीज़ आपकी समझ में नहीं आ रही है तो इसका मतलब है कि जिसने उसे बनाया है वो ये चाहता है कि आप इसे ना समझ पाएं। आप ध्यान से सुनिए आगे।
Um, I mean, they essentially, uh, had a huge, uh, really gambling element to them. Uh, and I use that in the terms of engaging in a risk that doesn't even need to be created, uh, as opposed to speculative aspects. Uh, they, they, they involve the creation of risk,
ये कह रहे हैं कि एफ एन ओ सेगमेंट यानी derivatives जब बनाए गए थे तो जानबूझकर उसके अंदर रिस्क डाला गया था। और वॉरेन बफे का कहना है कि ये एक derivatives वो पार्ट है पर्टिकुलर जिसके अंदर आर्टिफिशियली रिस्क डाला गया है। न केवल रिस्क डाला गया है बल्कि गैम्बलिंग का पार्ट भी शामिल है उसके अंदर।
not the transfer of risk, you know, not the moderation of risk, but the creation of risk on a huge scale.
जब आप किसी एक share को खरीदते हैं और अगर आपने किसी दूसरे से share, जाहिर है कि अगर आप share खरीद खरीद रहे हैं तो कोई बेच रहा है तब आप share खरीद रहे हैं, यहां पर ट्रांसफर ऑफ रिस्क होता है, बट derivatives के अंदर क्रिएशन रिस्क हो रहा है, आर्टिफिशियली रिस्क क्रिएट किया जा रहा है। और वॉरेन बफे कह रहे हैं कि यही ये चीज है जो मेरी समझ से बिल्कुल परे है।
And, uh, uh, it may be fortunate that, uh, in the last year, half a dozen or so cases of people that have gotten into trouble on them have come out, because it, that may tend to, to moderate, uh, the troubles of the future. The potential is huge. I mean, you can, you can do things in, in the derivative markets. Uh, well, I've used this example before, but in borrowing money on securities, the Federal Reserve and the U S government decided many decades ago that society had an interest in limiting the degree to which people could use borrowed money in buying securities. They had the example of the nineteen twenties with what was ten percent margin, then was regarded as contributing to the
ध्यान से सुनिए क्या कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट का और फेडरल रिजर्व का एक अपना इंटरेस्ट था जब उन्होंने ये तय किया था कि मार्केट के अंदर मार्जिन मनी कितनी लगेगी। जरा ध्यान से सोचिए इस चीज़ को कि कहने की कोशिश क्या कर रहे हैं। वॉरेन बफे कह रहे हैं कि जब आप मार्केट के अंदर सौ रुपए आपकी जेब में है और आप सौ रुपए के शेयर्स खरीदते हैं, आप कोई लेवरेजिंग नहीं करते, आप किसी तरह की लेवरेजिंग नहीं कर रहे हैं, आपकी जेब में सौ रुपए हैं, आपने सौ रुपए के share खरीदे, वो आपके पोर्टफोलियो में आ गए, डीमैट में आ गए। तो इसके पीछे सोसाइटी का एक इंटरेस्ट है। सोसाइटी का इंटरेस्ट क्या है कि अगर मार्केट डाउन भी होती है, जितनी मार्केट डाउन हो रही है आपका पोर्टफोलियो उतना डाउन होगा, आपका पूरा पैसा आपकी जेब से नहीं जाएगा। तब सोसाइटी का इंटरेस्ट क्या होता है? इसका मतलब है कि आप कभी भी बैंकरप्ट नहीं होंगे। ये सोसाइटी का इंटरेस्ट है और यही नियम तय हुआ था जब मार्केट शुरू हुई थी इनिशियल स्टेज में।
Great Crash. So the government, through the Fed, established margin requirements and said, I don't care if you're John D. Rockefeller, you know, you're gonna have to put up fifty percent of the cost of buying your General Motors stock or whatever it may be.
So government ने कहा था उस समय कि आपको मार्जिन मनी देनी होगी। मार्जिन मनी का मतलब है कि उस समय का मार्जिन फिफ्टी परसेंट के करीब हुआ करता था कि जब आप बाय करेंगे कोई भी share तो उसका फिफ्टी परसेंट पैसा तो आपको देना ही पड़ेगा इनिशियल मार्जिन मनी के हिसाब से। ये फिफ्टी परसेंट था इनिशियल में।
And they said that maybe Mister Rockefeller doesn't need that, but society needs that. We don't want a bunch of people, uh, on thin margins gambling, you know, essentially in, in shares where the ripple effects can cause all kinds of problems for society. And that's still a law, but it means nothing anymore because various derivative instruments have made ten percent margins of the nineteen twenties, you know, look like what a small town banker in Nebraska would regard as conservative, uh, compared to what goes on. So it's been, it's been an interesting history. And like I say, perhaps the experiences of the last year, they've got everybody focused on derivatives. Nobody knows exactly what to do about them. Uh, Berkshire Hathaway will, if we, if we think something makes sense, and Charlie and I understand it, uh, we may find ways to, uh, to use them, uh, to what we think will be our advantage. Charlie, you want to add anything on that?
सो, यहां पर वॉरेन बफे ने कहा कि इनिशियल स्टेज में फिफ्टी परसेंट मार्जिन देना पड़ता था और अब आज की डेट में डेरिवेटिव मार्केट के अंदर टेन परसेंट मार्जिन भी बहुत ज्यादा माना जाता है। तो लोग क्या करते हैं कि तीन रुपए देकर सौ रुपए का माल खरीदते हैं, थ्री परसेंट मार्जिन पर काम कर रहे हैं। ये वो चीज़ है जिसे वॉरेन बफे बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं और कह रहे हैं कि derivatives मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन है, इससे दूर रहने की ज़रूरत है। और अब बहुत ही मज़ेदार चीज़ होने वाली है। वॉरेन बफे ने चार्ली मंगर को बोला कि आप इसमें कुछ और ऐड करना चाहेंगे क्या? और फ्रेंड्स याद रखिएगा, चार्ली मंगर वो इंसान है जिनके लिए वॉरेन बफे ने कहा था कि अगर मैंने चार्ली मंगर्स की सारी बातें मानी होती तो मेरे पास आज कहीं ज़्यादा पैसा होता जितना आज मेरे पास है। मैंने कुछ बातें उनकी मना की, नहीं मानी, जिसकी वजह से मैंने कई बार नुकसान भी उठाया है। ध्यान से सुनिए कि चार्ली मंगर क्या कहते हैं इनके बारे में, इस derivatives के बारे में।
Well, I uh, disapprove even more than you do,
I disapprove it even more than you do, यानी कि तुम जितना मना करते हो ना derivatives को करने के लिए, मैं उससे ज्यादा मना करता हूं derivatives में हाथ डालने के लिए किसी भी रिटेल निवेशक को।
which is hard. Uh, if I were running the world, we wouldn't have options exchanges. The derivative transactions would be about five percent of what they are, and the complexity of the contracts would go way down. The clearing systems would be tougher.
क्या कह रहे हैं कि अगर मैं इस दुनिया को चला रहा होता तो जितनी आज ये डेरिवेटिव मार्केट है ना, जितना ये फ्यूचर और ऑप्शंस होता है, इसका सिर्फ पाँच ही परसेंट मैं अप्रूव करता, इसका पंचानबे परसेंट मैं वाइप वाइप आउट कर देता। क्यों कह रहा है चार्ली मंगर जैसा एक मार्केट गुरु? वो वो ऐसा क्या समझ रहा है जो आप नहीं समझ पा रहे हैं? आप ज्यादा समझदार हैं उससे, चार्ली मंगर से ज्यादा, जो कह रहा है कि डेरिवेटिव मार्केट के अंदर हाथ नहीं लगाना है और जितना मार्केट चल रहा है इसका फाइव परसेंट ही मार्केट होना चाहिए था derivative market.
Uh, I think the world has gone a little bonkers, and I'm very happy that I'm not so located in life that I have to be an apologist for it. You know, a lot of these people, I feel sorry for them. You know, they had great banks, and they have to go before people, sometimes even including their children and friends, and argue that these things are wonderful.
So crisp and clear, Charlie Munger ने क्लियर कहा कि अगर मैं दुनिया चला रहा होता तो मैं इन एफ एन ओ सेगमेंट्स को, इन डेरिवेटिव्स को बिल्कुल अलाउ नहीं करता। ये इसकी मैं उससे भी ज्यादा भर्त्सना करता हूं जितना कि वॉरेन बफे कह रहे हैं कि मुझे पसंद नहीं डेरिवेटिव्स और मैं मना करता हूं। चार्ली मंगर कहते हैं मैं इससे भी ज्यादा मना करता हूं। बट अगर आज भी आप यूट्यूब के अंदर सर्च करें बेस्ट ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज तो अगेन आपको मिलेंगे ये सारे के सारे लोग जो आपको बहुत अमीर बना सकते हैं। Best twelve option strategies, seven positional, five intradays, कहीं मिलेंगे आपको five option trading strategies that every trader should know. हाँ, मतलब ट्रेडर को ये इंफॉर्मेशन नहीं जाननी चाहिए बट ये जरूर जानना चाहिए, ठीक। एंड then आपको बहुत सारी पुल, कॉल, पुट सारी स्ट्रेटजीज मिलेंगी। Five option trading strategies for monthly income के लिए भी स्ट्रेटजीज मिलेगी। बैंक NIFTY ऑप्शन में इस ट्रिक के द्वारा बनाए तीन हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपए, तो दोनों में से एक ही सही हो सकता है। और या तो चार्ली मंगर और वॉरेन बफे सही हैं या फिर ये लोग सही हैं। खैर, इतनी इंफॉर्मेशन के बाद हमने कहा कि भाई ऐसा है क्या कि केवल दुनिया के जो भारत से बाहर के लोग हैं सिर्फ वही लोग इस बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, या फिर ऐसा है कि इंडिया में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो इसके बारे में बात करते हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बाहर के लोग ही सिर्फ अवॉइड करते हैं डेरिवेटिव्स को और इंडिया के अंदर ये धंधा बहुत फल फूल रहा है, इंडिया के अंदर ये अच्छा चल रहा हो। तो हमने कहा चलिए इंडिया के कुछ जो बेहतरीन स्टॉक मार्केट गुरुज हैं उनसे बात करते हैं और देखते हैं कि उनका इस बारे में क्या कहना है। तो सबसे पहले अगेन इंडिया के वॉरेन बफे, मोतीलाल ओसवाल के रामदेव अग्रवाल जी, बाईस परसेंट का एनुअल रिटर्न देने का जिनका रिकॉर्ड है, करंटली बारह हजार करोड़ रुपए का जो पूरा एसेट है जिसे वो संभाल रहे हैं। देखते हैं कि उनका इस बारे में क्या कहना है।
तो आप ज़्यादा दीजिए आप।
अच्छा, और सर हमारे लिए आप तो वेल्थ क्रिएशन गुरु है, हमारे लिए ज्ञान।
देखिए आपका बिजनेस आपको ज़्यादा समझ में आता है, समझे ना, और आपके दर्शकों को क्या देखने का वो समझ में आता है, लेकिन पैसे बनेंगे इन्वेस्टिंग में, स्पेकुलेशन में नहीं। एक तो ये समझाया लोगों को कि difference between speculation and investing, ये आप कंटिन्यूअस आप समझाते रहे।
yes.
देखिए कोई चीज़ खराब नहीं है, स्पेकुलेशन खराब नहीं है, लेकिन उसके अपने रूल्स हैं और वो रूल्स में और उसका मास्टर होना वो एक अलग चीज़ है। कई लोग जो स्पेकुलेशन कर रहे हैं उन, उनको लगता है कि वो इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, In the name of investing they are speculating, और आखिरी में अंत उसका बहुत खराब होता है क्योंकि फ्रैक्शन कॉस्ट बहुत पड़ता है स्पेकुलेशन में।
हम्म, ठीक बात है,
तो ये आप सी जो देखिए आपका चैनल कंज्यूमर चैनल है, at the end of it investors traders सबके लिए है, तो आपको वही चीज़ देनी पड़ेगी जो लोग देखना सुनना पसंद करते हैं, लेकिन उनको ये तो मालूम है वो क्या देखना है।
लोग देखना सुनना चाहते हैं। हम्म हम्म हम्म,
तो मेरे ख्याल से difference between speculation and investing has to be brought out very clearly in the minds of the people.
बिल्कुल। और सर इसलिए हम कोशिश करते हैं कि चाहे तो कुछ ये पाठशाला हो या हमारी investment गुरुकुल, रिसर्च गुरुकुल, इसके जरिए हम जाहिर सी बात है कि वो एक तरह से कह भी सकते हैं कि डिपार्टमेंटल स्टोर है, तो सबके लिए कुछ ना कुछ है।
हाँ हाँ सबके लिए है। हाँ
अब जिसको जो पसंद आए वो ले, लेकिन हाँ ये जरूर कोशिश रहती है कि इस डिपार्टमेंटल स्टोर का एक छोटा कोना ही सही, लेकिन एक कोना ऐसा हो जहाँ बहुत बढ़िया प्रीमियम क्वालिटी प्रोडक्ट मिले,
हम्म हम्म
बहुत बढ़िया प्रीमियम क्वालिटी प्रोडक्ट। किस बारे में बात कर रहे हैं अनिल सिंघवी जी? बात कर रहे हैं निवेश की, और वो भी वैल्यू इन्वेस्टिंग की। बढ़िया कंपनियों में अच्छी तरह से निवेश करना लंबे समय तक के लिए, इसे ये कह रहे हैं प्रीमियम क्वालिटी प्रोडक्ट। तो अगर निवेश अच्छी कंपनियों में प्रीमियम क्वालिटी प्रोडक्ट है तो फिर स्पेकुलेशन क्या है, ये कमेंट बॉक्स में जाकर आप फ्रेंड्स हमें बता सकते हैं। उसके लिए जो शब्द इस्तेमाल करना है आप वो कर सकते हैं। भाषा हमेशा संसदीय रखिएगा, ये जरूर बताने की कोशिश कीजिएगा कि अगर निवेश प्रीमियम क्वालिटी प्रोडक्ट है तो फिर स्पेकुलेशन क्या है।
हम्म
वहाँ भले कम लोग आए। जैसे कि हम रिसर्च गुरुकुल करते हैं, हर सेक्टर की एनालिसिस करते हैं, या हम एफ एन ओ की पाठशाला करते हैं, या फिर हम investment गुरुकुल करते हैं, जहाँ पर हम लोगों को बेसिक समझाने की कोशिश करते हैं। तो कोशिश बिल्कुल। और आपकी
क्योंकि अल्टीमेटली वेल्थ क्रिएशन के लिए आपका देखिए ट्रेडिंग में hundred guys will lose for two guys will win, investing में सौ के सौ जीतेंगे।
हम्म hmm क्या बात है, सही।
तो आप
अब जरा ध्यान से इस चीज को देखने की कोशिश कीजिए। इन्वेस्टिंग में सौ के सौ जीतेंगे और ट्रेडिंग में हंड्रेड गाइज will lose. जरा ध्यान से देखिए यहां ninety eight guys will lose, two only win. ये वजह है कि प्रॉफिट सिर्फ सिक्स परसेंट के पास में है, बाकी के चौरानवे प्रतिशत या तो उन्होंने काम नहीं किया या फिर वो नुकसान में रहे। ये एक ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कॉरोबरेट हो रही है, कंफर्म हो रही है। अपने इंडियन निवेश गुरु जो हैं वो भी यही कह रहे हैं। सेकंड इंडिया के निवेश गुरु नीलेश शाह जी, कोटक महिंद्रा बैंक के एम डी, सबसे बेहतरीन रिटर्न देने वाले पोर्टफोलियो मैनेजर। जरा देखते हैं कि वो क्या कह रहे हैं इसके बारे में।
H D F C bank, H D F C की ए जी एम में जाते हैं, कभी ऐसा कोई आदमी नहीं मिला जो आके एच डी एफ सी में दीपक भाई को कांग्रेचुलेशंस करे कि सर आपके शेयर्स में ट्रेडिंग करके बहुत मजा आ गया, अच्छा पैसा बन रहा है। On the other hand H D F C shares को अगर देखें तो जनवरी नाइनटीन नाइंटी वन से नवंबर दो हज़ार पंद्रह के बीच में ये तकरीबन अस्सी हजार प्रतिशत आगे बढ़ा है। पर एनम सिर्फ thirty one percent compounded return है, बट हर ए जी एम में कोई ना कोई तो मिल जाता है जो दीपक भाई को आशीर्वाद देता है कि आपके कंपनी के शेयर्स लिए तो आज बेटी की पढ़ाई हो गई, बच्चे को बिजनेस में इन्वेस्ट करने का पैसा दे रहे हैं, हमारी रिटायरमेंट सिक्योर हो गई है। ट्रेडिंग करके किसी ने छियालीस परसेंट रिटर्न निकाला वो नहीं दिखा है, बट investment करके किसी ने बीस हजार, किसी ने चालीस हजार, किसी ने साठ हजार, किसी ने अस्सी हजार रिटर्न बनता हुआ बार बार देखा है। सो, जब आप निवेश कर रहे हैं तो ट्रेडिंग करने की मत सोचिए, investment करने की सोचिए।
इनफैक्ट ट्रेडिंग के लिए बहुत डिसिप्लिन चाहिए, बहुत कुशलता चाहिए, जो ऑर्डिनरी इन्वेस्टर्स में पाना मुश्किल है। सो, जब आपको कभी कोई कहे कि आप ट्रेडिंग करने के लिए आ जाइए स्टॉक मार्केट में, please remember this statutory warning कि trading is injurious for ordinary investors health. Trading is meant for specialised people जो कुशल है, डिसिप्लिन है, समझदार है। अपने जैसे नॉर्मल आदमी के लिए ट्रेडिंग एक नेगेटिव चीज है। जब हम
ओके फ्रेंड्स, सो ये हैं नीलेश शाह जी, जिनका वीडियो आपने इससे पहले देखा है हमारे इस चैनल पर ही, Share Academy पर ही, मार्केट गुरु, और जो इन्होंने अपनी बेहतरीन रिसर्च टिप्स दी, साथ ही साथ निवेश के जो नियम बताए उनको भी हम आपके सामने लेकर आए। सो ओवरऑल जब हम इस पूरी एनालिसिस को, इस पूरे सेशन को एक बार समराइज करने की कोशिश करते हैं कि इस पूरी जानकारी के दौरान, जो कि तकरीबन थर्टी मिनट्स का वीडियो है, इस वीडियो को बनाने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ी है तकरीबन एक हफ्ते तक। ये सारी इंफॉर्मेशंस ढूंढ ढूंढ कर लाना, इसके बारे में थोड़ा सा रिसर्च करना, कुछ जानना, ये सारी इंफॉर्मेशन करने में वक्त लगा अच्छा खासा, और उसके बाद ये इंफॉर्मेशन आपके सामने आई। तो अगर इसे समराइज करें फ्रेंड्स, तो समरी ये है कि मार्केट के अंदर नॉइस बहुत सारा है। आप यूट्यूब पर अगर कुछ भी सर्च करेंगे तो आपको हजारों चीजें मिल जाएंगी, ठीक है। यहीं पर आपको यह भी इंफॉर्मेशन मिल रही है कि स्मॉल ट्रिक्स, छोटी छोटी ट्रिक्स जहां पर आप ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा बना सकते हैं। और यहीं पर आपको मार्केट के सबसे दिग्गज, वही गुरुज जिनका नाम लेकर ये लोग अपनी अपनी बिजनेस चैनल्स चला रहे हैं और अपनी अपनी ये यूट्यूब वेबसाइट्स चला रहे हैं, अपने चैनल्स चला रहे हैं, वही मार्केट गुरु आकर आपको ये सिखा रहे हैं कि derivatives are financial weapons of mass destruction. एक रिटेल निवेशक होने के तौर पर कुछ गलतियां हमने भी की और हम ये नहीं चाहते कि एक सब्सक्राइबर होने के तौर पर Share Academy के वही गलतियां आप करें और गलतियों से सीखें। क्यों ना किसी दूसरे की गलती से सीखें, इसमें कम लागत लगती है। जो गलती हमने की वो गलती आप ना करें। इसके लिए हमने आज का ये सेशन बनाया। आखिर ये लोग जो मार्केट को चला रहे हैं, जो मार्केट के अंदर सबसे अच्छे मेंटोर्स हैं, ये मूर्ख तो नहीं है। ये आपको वो सिखाने की कोशिश कर रहे हैं जो गलतियां इन्होंने अपने टाइम में की, ताकि आप वो गलतियां ना करें। साथ ही ये आपको वो नॉलेज देने की कोशिश कर रहे हैं जो नॉलेज मार्केट के अंदर सबसे जरूरी है कि निवेश और सिर्फ निवेश वो एक लौता रास्ता है जहां से आपके लिए मार्केट में अच्छा प्रॉफिट आ सकता है। बाकी एफ एन ओ सेगमेंट्स आपकी मर्जी है, अगर आप जाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल जा सकते हैं, क्योंकि पैसा आपका है और रिस्क भी आपका है। हालांकि सिखाने वाले हमेशा से ये सिखा रहे हैं और इस वीडियो के बाद हमारा ख्याल है कि आपको थोड़ा सा कन्विक्शन जरूर आया होगा कि एफ एन ओ सेगमेंट्स कितना रिस्की और कितना गैम्बलिंग से भरा हुआ है, जिस सेक्टर के अंदर आपको अच्छी तरह से नॉलेज लेने के बाद ही जाना चाहिए। सो फ्रेंड्स, अपने कमेंट्स जरूर दीजिएगा इस पूरे सेशन के बाद कमेंट बॉक्स में कि इस पूरे वीडियो से आपको अगर कुछ भी समझ में आया हो, थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा हो, कौन सा पार्ट आपको सबसे बढ़िया लगा, उस पार्ट के बारे में जरूर बताइएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियोस में हम उन्हीं पार्ट्स को और उस तरह के ही सेशंस को ज्यादा से ज्यादा शामिल करेंगे जिससे आप न केवल एंजॉय कर सकें बल्कि सीख भी सकें। साथ ही साथ अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना मत भूलिए फ्रेंड्स। इस तरह के हाफ एन आवर के वीडियो बनाने के लिए जो इसमें इनपुट लगता है वो बहुत ज़्यादा है, मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है हमें और हमारे टीम मेंबर्स को भी। उसके बाद ही इस तरह के क्वालिटी वाले वीडियोस हम लेकर आते हैं आपके सामने, जो न केवल आई ओपनर होते हैं बल्कि लॉन्ग टर्म में आपकी जर्नी को संभालने में बहुत मददगार होते हैं। आपको पता नहीं होता है कि ये वीडियोस आपके सबकॉन्शियस माइंड पर कितनी अच्छी तरह से प्रभाव डालते हैं और तब आप एज ए रिटेल निवेशक मार्केट के अंदर निखर कर सामने आते हैं। लंबे समय में ये न केवल आपके पोर्टफोलियो को बैलेंस करने में मदद करता है बल्कि आपके प्रॉफिट्स को बढ़ाने में भी मदद करता है। आप उन लोगों की भीड़ से अलग हो जाते हैं जो मार्केट के अंदर आते हैं, स्पेकुलेशन, गैम्बलिंग करते हैं और उसके बाद सारा पैसा गंवाकर हाथ झाड़कर मार्केट से चले जाते हैं। आप एक अच्छे सफल निवेशक के तौर पर मार्केट में स्टैब्लिश होते हैं, जो न सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए, जो नए निवेशक आ रहे हैं उनके लिए भी एक एग्जाम्पल होता है। सो फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइए हमें कि ये सेशन आपको कैसा लगा। हमें तो इस जर्नी को करने में बहुत ही मजा आया था। उम्मीद है कि आज का सेशन आपने एंजॉय किया होगा। मुलाकात होगी आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए thank you very much. Friends, उम्मीद है कि सेशन आपको पसंद आया होगा। अब आप हमारी मदद भी कर सकते हैं स्क्रीन पर आ रहे इस PayTM नंबर पर, साथ ही आप चाहें तो गूगल पे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना और अपने पोर्टफोलियो का ध्यान रखिए। Share Academy एक ईमानदार कोशिश है नॉलेज शेयरिंग की। मार्केट में चल रहे लाखों रुपए के सेमिनार में दिया जाने वाला नॉलेज हम यहां पर आपके साथ फ्री में शेयर करते हैं। सो जुड़े रहिए Share Academy के साथ और हमेशा याद रखिए friends that money never sleeps. Thank you very much.